हाई वेल्कम बेक टू मैं चैनल ब्लोग इद सुर्वी में आप लोग का स्वागत है और आप लोग कैसा है कमेंट करके बताईएगा हम लोग बहुत अच्छे हैं आप लोग भी अच्छे होंगे और अभी न मैं खिच्डी बना रही हूं अभी रात का टाइम है अभी खिच् आज से वही खिच्डी बनाएंगे वही अला दिखाएंगे आप लोग को चलिए कैसा बनाती हूं आप लोग को भी दिखाते हैं वीडियो में आप लोग कंटीनिव बने रहे हैं तो एकर तेल गरम हो चुको रहे हैं करहाई नहीं डेक्ची है वाटा पुल्ठा बॉल्टा यह जीरा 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 चटक चुका है तो हुलाव रहे हैं यह प्यार प्यार जीरा जीरा उसका प्रेश्ट बना दिये हैं वह सब इसमें वहीं मिला देते हैं और यह है अधरत लसून का पेश्ट पेश्ट नहीं कूटे हैं इसको मिला देते हैं इसको काटके धोके रखे हुए थे अधो पहर में इसका सब्जी बना दिये हैं इसको अधर प्याज भूल देते हैं तो अभी ये चिकन डाल देते हैं इसमें इसको पका लेते हैं ये चिकन अभी घुन दिया है तो अभी डाल देते हैं लमक लमक डाल देते हैं और बाकी मसाला भी डाल देते हैं ये मसाला डालना है ये हम अभी विडाल देते हैं इसको बार हम भी डाल देते हैं अभी डाल दी अब और थोरा सा मसाला डालते हैं अब इसको अच्छा से घुल देते हैं अभी मसाला अच्छा से भून चुका है अभी ये टमाटर काटके रखे थे इसको डालते हैं इसको भून लेते हैं अच्छा से पका लेते हैं तमाटर सोग खो लेता और इहर दिखिए इसको अच्छा से भून चुका है अब अच्छा से भून चुका है तो अभी डाल देते हैं ये चावल भो के रखेंगे और ये घर का चावल है गर से लायेके हुरी चावल है, ढूके रख दिये थे कि अब इसको डाल देते हैं अब से इसको भी तुरा अचा भून लेते हैं चावल को पकी घून लेते हैं इसको पक्षाणाच चावल को भूज दीए है चिकन के साथ जबादी दो पानी गरम किये दिए ये गरम पानी डाल देते हैं और इसको अच्छा से चला देते हैं और थ्रा सा पानी डाल दीए है और अभी इसको ढखके छोड़ देते हैं तो अभी देख लेते हैं कितना हुआ है ऐसे तो चेक किये थे बीच बीच में और ये देखिए बन गिया है देखा रहे हैं ये देखिए बन चुका है देखिए